Hello friends, welcome back to my channel. My name is ankur mendiratta. Most demanded video dunki versus Salaar की स्क्रीन काउंट के ऊपर बात करो। अंकुर भाई मैं बात नहीं कर रहा था, बहुत पहले एक वीडियो बनाया था मैंने, उस वक्त क्या था, कैप्टन मिलर भी थी, योद्धा भी थी एंड भाई मैरी क्रिसमस थी। तीनों की तीनों फिल्में अब पोस्टपोन्ड हो चुकी हैं। और मैं ये भी देखना चाह रहा था कि दो बॉलीवुड की जो फिल्म आ रही है एक दिसंबर को, एनिमल एंड भाई सैम बहादुर, ये कैसी वर्क करती है और इनको कितनी स्क्रीन मिलेंगी, क्योंकि यहीं से हम कुछ उठाएंगे और dunki और सलार में वो हम लेकर जाने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना और एंड में कुछ ऐसा बताने वाला हूं ना, चाहे आप सलार के फैन हो, चाहे आप dunki को, चाहे prabhas के हो, शाहरुख खान के हो, दोनों के लिए एक मैं मोटिवेशन देकर जाने वाला हूं, एक ऐसी बात बताकर जाने वाला हूं कि वो चीज आप कहीं ना कहीं मेरे से एग्री तो करेंगे, भले ही आप 50% करें, पर आप एग्री जरूर करेंगे। तो आते हैं, देखो सलार और dunki के ऊपर जाऊं, सबसे पहले सैम बहादुर एनिमल के ऊपर चलते हैं, वो भी जरूरी है। क्यों है वो आपको पता लग जाएगा। एनिमल के पास ऑफिशियल स्क्रीन काउंट है 4000 एंड भाई सैम बहादुर के पास ऑफिशियल स्क्रीन काउंट का नंबर है 1800, यानी कि 1800। कम से कम 200 स्क्रीन के ऊपर अभी सलमान भाई की फिल्म टाइगर 3 चल रही है। तो आप 6000 स्क्रीन पकड़ के चलो, इससे ज्यादा ना इससे कम। अब एनिमल को डिस्ट्रीब्यूट कौन कर रहा है? ए फिल्म्स अनिल ठंडानी की कंपनी है, जो कि रवीना टंडन के पति हैं, और उन्होंने ही डिस्ट्रीब्यूट करना है किसको? सलार को हिंदी मार्केट के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करना है। और कुछ लोगों का कहना है मेरे पास भाई यहां से मेल आई है, वहां आई है, मुझे नहीं पता। देखो हमारे पास कोई मेल वेल नहीं आई है तो मैं नहीं बता सकता हूं ये बात सच है कि झूठ है, बट हम मानकर चलते हैं, ओपन गेम चलते हैं। देखो चाहे ए फिल्म्स अगर धमकी भी दे रहे हैं ना डिस्ट्रीब्यूटर को, एग्जीबिटर को, तो भाई शाहरुख खान को हिंदी मार्केट के अंदर इग्नोर करना और उनके ऊपर से जाकर आप सलार को स्क्रीन दे दोगे ज्यादा पॉसिबल नहीं है, सपने में भी नहीं हो सकता, क्योंकि जो बंदा 2000 करोड़ दे चुका है एक साल में, तो आप उसको कैसे भूल जाओगे, उसको इग्नोर करके आप उसको स्क्रीन दोगे, नहीं हो सकता। तो ये देखो कड़वा सच है, पर सलार वालों को सुनना पड़ेगा और dunki वालों को भी एक कड़वा सच सुनना पड़ेगा, वो भी बताऊंगा। मैं आपको बताता हूं हिंदी मार्केट के अंदर मेरा प्रेडिक्शन है dunki को 4000 स्क्रीन्स मिलने वाली हैं, कम से कम 4000, और सलार को मिलेंगी 1500 स्क्रीन्स मिलेंगी, 500 एनिमल के पास रहेंगी। एनी how कोई कुछ भी नहीं उखाड़ सकता, एनिमल 500 स्क्रीन पे भी लगी रहेगी 21 दिसंबर के बाद भी। अब अगर वर्स्ट सिनेरियो हो जाए तो क्या होगा, dunki की हो जाएंगी 3800, सलार की हो जाएंगी 1700 और भाई एनिमल की 500 फिर भी रहेंगी। तो ये रहने वाला है आंकड़ा 6000 स्क्रीन का ब्रेकअप इसी तरीके से रहेगा, या तो एनिमल 500 पे तो एनिमल रहेगा रहेगा, सलार या तो 1500-1700 के आसपास रहेगा और dunki जो है 3800 से 4000 के आसपास रहेगा। इस तरीके से 6000 स्क्रीन का डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है। अब आपको एक चीज और बता दूं, जो मैंने बोला है सलार के लिए एपी में यानी कि आंध्र प्रदेश के अंदर देश में सबसे ज्यादा सिंगल स्क्रीन थिएटर्स हैं, सबसे ज्यादा 3600 पत्नी 3800 हैं। ये ओपन इंटरनेट के ऊपर है अवेलेबल थिएटर्स लिस्ट जो इंडिया की है उसमें है। तो सलार वहां पर पूरी तरीके से डोमिनेट करने वाला है, पूरी तरीके से डोमिनेट करने वाला है। तो ये हो गई आंध्रा की और तेलंगाना की बात। अब हम आते हैं हिंदी बेल्ट में वापस, क्योंकि हमारा फोकस हिंदी बेल्ट के ऊपर ही है। अब देखो एक ना आप चीज आइडिया लगाओ, ये गदर के टाइम पर भी हुआ था और ये एनिमल के टाइम पर भी हो रहा है। एनिमल को 4000 स्क्रीन्स मिली हैं, 4000 स्क्रीन के अंदर एवरेज ना, एवरेज तीनों दिन मतलब Friday, Saturday and Sunday 50 crore कम से कम लेकर आया है सिर्फ हिंदी हिंदी से। तो आप ये मानकर चलो अगर आपके पास 4000 स्क्रीन्स भी हैं और 80 टू 90% की ऑक्यूपेंसी अगर चलती है ना, तो 50-55 करोड़ 60 करोड़ बड़े प्यार से आ सकता है 4000 स्क्रीन के अंदर भी। इसके लिए आपको 5500, 5800, 5000 स्क्रीन की जरूरत नहीं है। देखो क्वांटिटी मैटर नहीं करती, क्वालिटी मैटर करती है। और क्वालिटी किसमें होनी चाहिए? हमारी फिल्म के अंदर होनी चाहिए। अगर फिल्म में दम होगा 4000 स्क्रीन भी आपको डेली 60-60 करोड़ निकाल कर लेकर आएंगी। और वही मैं सलार के लिए कहने वाला हूं, चाहे 1500 स्क्रीन हो चाहे 1800 स्क्रीन हो, आपको मैं बता दूं सैम बहादुर 10-10 करोड़ दो दिन निकाल कर लेकर आया है, ठीक है। कितने स्क्रीन में? 1800 स्क्रीन में। और थिएटर कम से कम ना भाई साहब 70% खाली चल रहे हैं, 30% की ऑक्यूपेंसी मैक्सिमम रात के शो में जाती हुई 40-45% की ऑक्यूपेंसी। तो 1800 स्क्रीन भी अगर फुल ऑन कैपेसिटी पे चले ना तो 20 से 22 करोड़ रुपए, 25 करोड़ रुपए 1800 स्क्रीन से निकल कर आ सकता है। इसलिए स्क्रीन का रोना धोना पिटना बंद करो बस, चाहे आप सलार वाले हो चाहे आप dunki वाले हो, फिल्म अच्छी होनी चाहिए। फिल्म अच्छी होगी तो पब्लिक को साथ मिलेगा। पब्लिक तब ये नहीं सोचती है कि मेरे को पीछे की सीट मिलेगी, मेरे को आगे की सीट मिलेगी। एनिमल में ना क्या हो रहा है, बंदे सीढ़ियों पर बैठ के फिल्म देख रहे हैं, स्टेयर्स के ऊपर दिल्ली में ये हाल चल रहा है। बस फिल्म अच्छी हो, पब्लिक भाई कुछ भी करने को तैयार हो जाती है। इसलिए मैं बोल रहा हूं भाई, स्क्रीन कम तो होंगी होंगी क्लैश के अंदर, फिल्म अच्छी होगी तो सब कुछ लाजवाब होने वाला है। और अगर गलती से दोनों में से एक फिल्म ऊपर नीचे होती है तो एग्जीबिटर डिस्ट्रीब्यूटर टाइम नहीं लगाते हैं, इधर की उठा के उधर, उधर की उठा के इधर कर देते हैं। उन्हें करना क्या, स्क्रीन का खाली केडीएम ही तो देना है जो चलाता है, और क्या होता है, कुछ नहीं होता। इसलिए बोलना चाहूंगा मेरी तरफ से जो स्क्रीन की प्रेडिक्शन है 4000 या 3800 dunki, 1500 से 1800 अपना सलार और 500 पे एनिमल रहने वाली है 21 दिसंबर के बाद भी। अब आपका क्या टेक है, आपको क्या लगता है वो जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। बाकी वीडियो में इतना ही। कुछ अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching.